Hello viewers, आज मैं लेकर आई हूँ kadhai paneer की recipe जो बनाना बिल्कुल आसान होगा और स्वाद में रेस्टोरेंट और स्ट्रीट स्टाइल को भी फेल करने वाला है। तो शुरू करते हैं आज की recipe बनाना kadhai paneer.
Kadhai paneer बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पनीर लिया है और एक बड़ा साइज़ के प्याज को पंखुड़ी के शेप में कट कर लिया है। दो हरी मिर्च है, दस बारह लहसुन के कलियाँ मैंने छील करके रखी हुई है और एक शिमला मिर्च को मैंने स्क्वायर में कट कर लिया है। आप किसी भी तरह से आप कट कर सकते हैं अपने हिसाब से। और पंखुड़ी निकालने के बाद जो बची हुई है प्याज, उसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। इस तरह से मोटे मोटे काट लिया है। ऐसे काट लेंगे, हमें बहुत ज़्यादा प्याज का इस्तेमाल नहीं करना है। और दो टमाटर को मैंने इस तरह से रफली चॉप कर लिया है। और पनीर को भी मैंने स्क्वायर शेप में काटा हुआ है, देख सकते हैं इस तरह से। गैस पर कढ़ाई चढ़ाएँगे और इसे गर्म होने देंगे। लगभग दो बड़ा चम्मच इसमें रिफाइन ऑयल डालेंगे। हम पलटे की सहायता से कढ़ाई में रिफाइन ऑयल को फैला लेंगे, जिससे कि हम इसमें पनीर डालें तो चिपके नहीं। तो इसे अच्छे से फैला लेंगे और थोड़ा गर्म होने देंगे। अब पनीर डालेंगे इसके अंदर। रिफाइन ऑयल गर्म हो गया है। पनीर को सब डाल लेंगे और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे। हमें इसे सिर्फ सॉफ्ट करना है, गोल्डन नहीं करना। अब देख सकते हैं मेरा पनीर एक तरफ से थोड़ा सा गोल्डन हो गया है, क्योंकि कोई आ गया था, मैं चली गई थी इसीलिए, और गैस को ऑफ़ करना भूल गई थी। पर आप जब भी फ्राई करना इस तरह से गोल्डन नहीं करना, बस हल्का फ्राई कर लेना। अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। पनीर निकालने के बाद जो रिफाइन ऑयल बचा है उसी में मैं शिमला मिर्च और प्याज को हल्का फ्राई करूँगी। बस हल्का सा ये सॉफ्ट हो जाए। एक से दो मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगे, ज़्यादा देर हमें फ्राई नहीं करना है इसे। फ्राई होते हुए दो मिनट हो गया है, देख सकते हैं हल्का सॉफ्ट हो गया है। अब इसे हम निकाल लेंगे शिमला मिर्च और प्याज को। अब बचे हुए रिफाइन ऑयल में मैं जितने खड़े गरम मसाला रखी हुई थी उसको डालूँगी और इसे हल्का चटकने दूँगी। अब गरम मसाला भून गया है, देख सकते हैं लौंग भी फूल गया है अच्छे से। अब इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। अब फ्लेम को बंद कर लेंगे ताकि जो हम मसाले डालें वो जले नहीं। छोटी चम्मच से चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। एक छोटी चम्मच भर के धनिया पाउडर डालेंगे और एक चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। kadhai paneer में भुने हुए मसाला डाले जाते हैं तभी उसका स्वाद बढ़िया आता है। तो मैंने ज़्यादा मेहनत नहीं लगे इसीलिए मैंने पाउडर को ही गरम तेल में डाल दिया है, हल्का फ्राई हो जाएगा, रोस्टेड हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा थोड़ा सा टाइम भी और मेहनत भी दोनों बचेगा। अब इसमें लहसुन और हरी मिर्च को ऐड करेंगे और गैस को फिर से जलाएंगे और फ्लेम को अभी लो ही रखेंगे और साथ में चॉप किए हुए प्याज भी डाल लेंगे और इसे फ्राई करेंगे।
लगभग तीन से चार मिनट हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करना है। और लगभग एक छोटी चम्मच भर के जीरा डालेंगे इसके अंदर और साथ में जीरा को भी फ्राई कर लेंगे। लगभग फ्राई करते हुए चार मिनट हो गया है लो टू मीडियम फ्लेम पे। अब इसके अंदर टमाटर ऐड करेंगे। जो दो टमाटर मैंने चॉप करके रखी हुई थी उसे डाल लेंगे और इसे भी एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे साथ में। टमाटर के साथ साथ मैं यहाँ पे दो छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और मिर्च डालें। नमक डालेंगे तभी टमाटर और प्याज सॉफ्ट होगा, तो साथ में नमक भी डाल लेंगे। अब लगभग एक से डेढ़ कप पानी डालेंगे और पानी डाल करके अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और ढक्कन लगाकर लगभग चार से पाँच मिनट तक इसे हम पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। पकते हुए तीन मिनट हो गया है, मसाला को खोल के देख लेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है टमाटर पानी नहीं छोड़ने के कारण मसाला जलने लगता है, तो बीच में खोल के ज़रूर पलट लेना चाहिए। और फिर इसे मैं ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए और पकाऊंगी। लगभग दो मिनट हो गया, इसे खोल के देख लेंगे। अब देख सकते हैं मसाला ने किनारे किनारे से तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसे थोड़ा सा और भून लेंगे और गैस को ऑफ़ कर लेंगे। लगभग मिक्स करते हुए एक मिनट हो गया, अभी अच्छे से भून गया है। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। मसाला ठंडा हो गया है, मिक्सी जार में डाल करके इसको इस एकदम बारीक ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहे तो इसे छान भी सकते हैं छाननी से, पर मैं बगैर छाने बना रही हूँ। और फिर से कढ़ाई में मैं लगभग आधा चम्मच रिफाइन ऑयल पहले डाल चुकी हूँ, जो सूट करना भूल गई थी। और उसके बाद मैंने लगभग दो बड़ा चम्मच बटर डाला है और इसे मेल्ट होने देंगे बटर को। बटर मेल्ट हो गया है। अब इसमें लगभग दो छोटी चम्मच से क्रश करके कसूरी मेथी डालेंगे हाथ से और एक छोटी चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे कलर के लिए। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डाल भी सकते हो और नहीं भी, फिर भी सब्ज़ी बहुत ही tasty बनेगी kadhai paneer. इसे हल्का फ्राई कर लेंगे। अब ग्राइंड किया हुआ मसाला भी डाल लेंगे और जार में थोड़ा सा पानी डाल करके अच्छे से मसाला को निकाल लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और ज़रूरत पड़ने पर इसमें थोड़ी सी और पानी ऐड करेंगे, पर मैं पानी डालकर मसाला को ग्राइंड किया था, इसीलिए मसाला मेरा थोड़ा पतला लग रहा है, तो मैं अभी पानी नहीं डालूंगी। अब इसके अंदर शिमला मिर्च और प्याज को ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके लगभग दो मिनट के लिए पकाएंगे ढक्कन लगाकर लो टू मीडियम फ्लेम पे।
दो मिनट हो गया, खोल के देख लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देख सकते हैं प्याज और शिमला मिर्च ने भी पानी छोड़ दिया है थोड़ा सा, तो ग्रेवी में अभी पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें हरा धनिया दो चम्मच डालेंगे बारीक किया हुआ। अब मैं इसमें लगभग चार चम्मच मलाई डालूँगी, घर का दूध से निकाला हुआ मलाई डाल लेंगे। आप चाहे तो क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मलाई से भी अच्छी kadhai paneer बनेगी। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लो फ्लेम पे पकते हुए दो मिनट हो गया है मलाई के साथ ग्रेवी। आप देख सकते हैं ग्रेवी हमारा बिल्कुल परफेक्ट पक गया है। अब इसके अंदर फ्राई किया हुआ पनीर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, क्योंकि हमने खड़े गरम मसाला भी डाल रखे हैं, तो गरम मसाला एकदम थोड़ी सी डालेंगे सुगंध के लिए, एकदम लास्ट में पनीर के साथ। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट और पकाएंगे एकदम लो फ्लेम पे। लो फ्लेम पे पकते हुए चार मिनट हो गया है, इसे खोल के देख लेंगे। देख सकते हैं सब्ज़ी की कलर कितनी अच्छी आई है और खाने में बिल्कुल मार्केट में जैसे बनाते हैं, रेस्टोरेंट में बनाते हैं, बिल्कुल वैसा स्वाद आएगा इसका। तो सब्ज़ी हमारी बन कर के बिल्कुल रेडी है और इसे मिक्स करेंगे और गैस को ऑफ़ करके सब्ज़ी को सर्व करेंगे। सब्ज़ी को निकाल लेंगे। देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना अच्छा आया है और जितना अच्छा है देखने में है उतनी ही ये सब्ज़ी स्वादिष्ट है kadhai paneer. तो ज़रूर एक बार इस तरह से ट्राई कीजिए। इस recipe को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता और झटपट बन के तैयार होगी ये सब्ज़ी और बिल्कुल रेस्टोरेंट में जैसा आप लोग खाते होंगे बिल्कुल वैसा स्वाद आएगा इसका। तो ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए इस recipe को। अगले recipe के साथ मिलती हूँ। बाय।